The value of trust, ये है आज की इंग्लिश की शॉर्ट स्टोरी। हिंदी में करेंगे इसको ट्रांसलेट। स्टोरी की हेल्प से आप इंग्लिश के हर एक स्ट्रक्चर को बारीकी से सीख पाएंगे और समझ पाएंगे। साथ ही साथ कई सारे इंग्लिश के नए वर्ड मीनिंग भी यहाँ पर सीखेंगे, प्लस जो ग्रामर का पार्ट है उसको भी कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टोरी का ट्रांसलेशन। The value, value का मतलब होता है मूल्य या मोल कह सकते हैं। The value of trust, of preposition है, प्रपोजिशन के बाद नाउन का यूज़ होता है, तो ट्रस्ट यहाँ पर नाउन है, यानी कि ट्रस्ट का मतलब विश्वास का, विश्वास का मूल्य या मोल। क्या है story? There lived a farmer in a village. There का यूज़ एज अ सब्जेक्ट हुआ है। हिंदी में इसका मतलब यहाँ पर हम ये नहीं लेंगे कि देयर का मतलब वहाँ। There lived यानी कि रहता था, अ फार्मर, एक फार्मर, एक किसान, कहाँ? इन अ विलेज, एक गांव में, एक गांव में एक किसान रहता था। तो यहाँ पर एक किसान रहता था, इस सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए देयर का यूज़ एज अ सब्जेक्ट यहाँ पर हुआ है। लिव्ड यहाँ पर वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट का ये एफर्मेटिव सेंटेंस है जहाँ पर वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। वन डे यानी कि एक दिन, ही, ही का यूज़ यहाँ पर फार्मर के लिए हुआ है। ही ब्रिंग की सेकेंड फॉर्म ब्रॉट होती है, तो सेकेंड फॉर्म का यूज़ होता है एक ही टेंस में, वो है सिंपल पास्ट टेंस। यानी कि एक दिन ही ब्रॉट यानी लाना, ब्रिंग मतलब लाना, तो लाया है यहाँ पर, वह लाया, क्या लाया, कौन, किसान। अ बेबी मोंगूज यानी कि एक बेबी मोंगूज लाया, नेवले का बच्चा, मोंगूज का मतलब नेवला। इट वॉज ब्लीडिंग, अब यहाँ पर इट का यूज़ इस मोंगूज के लिए हुआ है, एनिमल्स के लिए यूज़ करते हैं जब हम मौसम से संबंधित कोई बात करते हैं, डेज़ की बात करते हैं, यहाँ पर महीनों की बात करते हैं, तो एज अ सब्जेक्ट हम इट का यूज़ करते हैं उनके लिए। तो यहाँ पर मोंगूज के लिए यूज़ हुआ है कि इट वॉज ब्लीडिंग यानी उसका खून बह रहा था, कोई काम हो रहा था, रही थी, इस तरीके से सेंटेंस बनेगा। पास्ट कंटिन्यूस टेंस का वाक्य रहेगा ये। पास्ट कंटिन्यूस टेंस यानी वॉज वर्ब में जो मेन वर्ब आती है वो आईएनजी में आ जाती है, जैसे ब्लीडिंग है तो उसका खून बह रहा था। हिज वाइफ, उसकी बीवी, किसकी, उस किसान की, फार्मर की, वॉज सरप्राइज्ड। वॉज का यूज़ हुआ है, ये सिंपल पास्ट का विदाउट एक्शन वाला सेंटेंस है जहाँ पर वॉज वर का यूज़ किया जाता है। तो वो क्या थी, सरप्राइज्ड थी यानी कि हैरान थी, अचंभित थी। व्हाट इज़ दिस, यह क्या है, she asked, उसने पूछा।
It is a it is a baby mongoose. ये क्या है? बेबी मोंगूज है, नेवले का बच्चा है। तो यहाँ पर इज़ का यूज़ हुआ है। तो जैसे वॉज वर का यूज़ होता है सिंपल पास्ट में, वैसे ही इज़ एम आर का यूज़ होता है सिंपल प्रेजेंट में, विदाउट एक्शन वाले सेंटेंस में, जहाँ पर स्टेट अवस्था की बात की जाती है, कोई एक्शन परफॉर्म नहीं होता, कोई क्रिया नहीं होती, कोई काम नहीं होता। एडजेक्टिव का यूज़ होता है, कोई नाउन का यूज़ होता है। Replied, it is a baby mongoose, replied जवाब दिया द फार्मर, किसने? फार्मर ने, किसान ने। क्या है ये? बेबी मोंगूज है। फिर आगे है I found it lying near. अब यहाँ पर लाइंग का यूज़ हुआ है, ये भी क्या है, आईएनजी में भी एडजेक्टिव का यूज़ होता है, विशेषण का यूज़ होता है, जहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि लेटे हुए, जैसे सिटिंग एडजेक्टिव के रूप में यूज़ होता है, सिटिंग, स्टैंडिंग, इस तरीके से है। ये लाइंग है यानी कि पड़े हुए, नियर द रोड साइड यानी कि पास ही, रोड के साइड में, बगल में पास ही मुझे पड़े हुए मिला। इट इज़, तो एज ए एडजेक्टिव इस लाइन का यूज़ हुआ है, कैसी स्टेट में, कैसी अवस्था में। It is now, it is now going to stay with us, तो कोई काम होने जा रहा है, तो इज़ और इज़, इज़ एम आर के साथ गोइंग का यूज़ किया जाता है कि अब ये काम होने जा रहा है। तो क्या काम होने जा रहा है, नाउ यानी अब क्या होने जा रहा है, to stay with us. It is, it जो है यहाँ पर मोंगूज के लिए यूज़ हुआ है कि अब जो ये मोंगूज है वो स्टे का मतलब रहना, हमारे साथ रहने जा रहा है, तो रहने का काम होने जा रहा है, तुरंत ही कोई काम होने जा रहा है, ऐसा शो करने के लिए इस एम आर के साथ गोइंग का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट देखें, द फार्मर हैड, अब ये हैड का यूज़ हुआ है पास्ट में किसी के पास कुछ था ऐसा बताने के लिए, जैसे कि यहाँ पर बेटा है, बेटी है, इस तरीके से भी हम हैज़, हैव, हैड का यूज़ करते हैं टेंस के अनुसार। अब यहाँ पर पास्ट की बात है इसलिए हैड का यूज़ किया गया है। प्रेजेंट में कुछ है ऐसा बताना तो हम हैज़ हैव का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हैड के बाद में जो चीज़ है उसकी बात की जाएगी, न कि कोई मेन वर्ब का यूज़ होगा, कोई एक्शन परफॉर्म नहीं होगा। ये भी विदाउट एक्शन वाला सेंटेंस है, स्टेट ऑफ पोजेशन वाला सेंटेंस इनको बोला जाता है, किसी के पास कुछ होना। तो द फार्मर हैड, अब फार्मर के पास था, क्या था, अ स्मॉल सन, एक छोटा बेटा, यानी कि फार्मर के छोटा बेटा था, ऐसा बताने के लिए भी हम हैड का यूज़ था, यानी पास्ट में तो हैड का यूज़ किया, प्रेजेंट होता तो हैज़ हैव का यूज़ होता सब्जेक्ट के अनुसार। यहाँ पर होम का यूज़ किया गया है। होम का यूज़ यहाँ पर ये रिलेटिव प्रोनाउन है तो इसका यूज़ जो इसके पास में नाउन है उसी के लिए किया जाता है, इसी के बारे में कुछ एक्स्ट्रा बताया जाता है। हुम ही लव्ड वेरी यानी कि जिसको, इसको, किसको, सन को, ही कौन यहाँ पर, फार्मर, लव्ड वेरी मच बहुत अधिक प्यार करता, तो लव्ड यहाँ पर सेकेंड फॉर्म है। फिर देखिए सिंपल पास्ट का ही वाक्य है, सेकेंड फॉर्म है तो the mongoose and the baby, जो मोंगूज है एंड द बेबी उसका जो बच्चा है, स्टार्ट के साथ वर्ब में आईएनजी आता है, कोई मेन वर्ब का यूज़ किया जाता है और टेंस के अनुसार ये स्टार्ट में ही बदलाव होता है, जैसे स्टार्टेड लग गया और वर्ब में यहाँ पर आईएनजी ग्रोइंग हो गया, तो यहाँ से हमने पहचाना कि ये सिंपल पास्ट का वाक्य है, स्टार्टेड है, सेकेंड फॉर्म है। तो कोई काम शुरू कर दिया ऐसा बताने के लिए, या कोई काम होने लगा इस सेंस में, तो क्या यानी बड़े होने लगे, टुगेदर एक साथ, उसका बेबी और वो मोंगूज नेवला एक साथ बड़े होने लगे। ग्रो का मतलब बढ़ना, बड़े होना। सून, तो soon the mongoose grew to its full size, grow की सेकेंड फॉर्म ग्रू हो गया, यानी जल्द ही जो मोंगूज है अपनी बड़ी साइज में बड़ा हो गया, बढ़ गया, यानी जो भी उसकी बड़ी साइज थी वो उसने डेवलप कर ली, उतना वो ग्रो हो गया, तो ग्रू यानी कि बढ़ गया। The wife of the farmer, जो वाइफ है किसकी, ऑफ द फार्मर, फार्मर की, किसान की, वॉज ऑलवेज फियरफुल। अब वॉज का यूज़ किया गया है तो इसके बाद में कोई मेन वर्ब का यूज़ नहीं किया गया। अगर मेन वर्ब होती तो ये पास्ट का कंटिन्यूस टेंस होता है, क्योंकि यहाँ पर मेन वर्ब का यूज़ होता है तो वर्ब में आईएनजी रहती, मेन वर्ब में आईएनजी और कहें तो वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज़ होता। लेकिन यहाँ पर विदाउट एक्शन वाला सेंटेंस है, यानी कि यहाँ पर इसके बाद में या तो एडजेक्टिव का यूज़ होगा या कोई नाउन आ जाएगी। तो यहाँ पर एडजेक्टिव का यूज़ हुआ है फियरफुल, यानी डरी, डरे हुए होना। तो the wife of the farmer was always, हमेशा क्या थी वो, डरे हुए, डरी हुई थी। दैट यानी रहती या थी, दैट द की, क्यों थी, that the mongoose might, might modal का यूज़ किया गया है संभावना के लिए, शायद वाली फीलिंग ये देता है, संभावना के लिए मे, माइट, मस्ट का यूज़ किया जाता है। अगर इस ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है तो मे का यूज़ किया जाता और ज़्यादा होती तो मस्ट का यूज़ करते। तो मे से नीचे संभावना बताने के लिए माइट का यूज़, इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ किया जाता है।
शायद क्या हो जाए कि जो मोंगूज है, नेवला है, वो उसके बच्चे को नुकसान पहुँचा सकता है, ऐसी संभावना पॉसिबिलिटी है, इसलिए वो डरी हुई रहती थी।
नेक्स्ट क्या है? वन डे, एक दिन, व्हेन द वाइफ रिटर्न, जब जो बीवी है उसकी फार्मर की लौटी, she found the mongoose on the door step, दरवाजे की जो सीढ़ियाँ हैं वहाँ पर उसको मिला। तो फाइंड की सेकेंड फॉर्म है ये फाउंड। इट्स माउथ, तो सेकेंड फॉर्म मतलब सिंपल पास्ट का वाक्य। Its mouth was covered with blood, जो उसका मुंह था वो ढका हुआ था, कवर्ड था किससे? ब्लड से, खून से, यानी कि उसके मुंह के ऊपर पूरा खून लगा हुआ था। तो यहाँ पर वॉज का यूज हुआ है, तो ये भी सिंपल पास्ट का विदाउट एक्शन वाला सेंटेंस है। कवर्ड यहाँ पर एडजेक्टिव है, यानी उसके मुंह की बात की जा रही है, ढके हुए होना, उसी के बारे में कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, उसी की विशेषता बताई जा रही है, तो ये विशेषण है। द मंगूज लेप्ट, लीप की सेकेंड फॉर्म, लेप्ट छलांग लगाना, बिफोर हर यानी उसके सामने उसने छलांग लगाई, कूदा। शोइंग हर हिज, तो ब्लड स्टेन्ड माउथ का मतलब पूरे का मतलब हो गया खून से सना हुआ जो मुंह है वो उसने शो किया, दिखाया। द वुमेन्स हार्ट फ्रोज, तो यहाँ पर फ्रोज फ्रीज की सेकेंड फॉर्म है, तो इस सेंटेंस का ट्रांसलेशन होगा कि उसका दिल बैठ गया, जो औरत है उसका, वुमेन का, फार्मर की बीवी का दिल बैठ गया। The women's heart froze. The mongoose has killed my son, has के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ हुआ है। जो मंगूज है उसने क्या कर दिया है, मेरे बेटे को मार दिया है, तो कोई काम कर दिया है तो हैज़ प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ होता है। प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस जब बनाते हैं हैज़ हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का। शी थॉट उसने सोचा, थिंक की सेकेंड फॉर्म है ये। विकेट मोंगूज यानी कि दुष्ट कह सकते हैं, विकेट का मतलब दुष्ट mongoose. Cried the women loudly यानी कि क्राइड का मतलब चीखना चिल्लाना, ये सेकेंड फॉर्म है, चीखना चिल्लाना भी होता है और रोना। The women loudly, the women loudly यानी कि जोर से, तो इस क्राइड की ही एक्स्ट्रा क्राइड यानी ये जो वर्ब है इसी के बारे में कुछ बताया कि रोई तो कैसे, लाउडली जोर से, तो लाउडली यहाँ पर एडवर्ब है, यानी वर्ब एड और वर्ब क्या हो गया कि वर्ब के बारे में कुछ एक्स्ट्रा बताना, तो लाउडली यहाँ पर एडवर्ब है। You have killed my son, यहाँ पर फुल स्टॉप नहीं है। यू हैव किल्ड यानी कि तुमने क्या कर दिया है, मंगूस को कहा मार दिया है मेरे बेटे को, तो हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि ये भी प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस का वाक्य है। सब्जेक्ट के अनुसार हैज हैव का यूज हो जाता है, यू के साथ हैव का यूज होता है।
And now you are showing, और नाउ यू यानी कि तुम दिखा रहे हो, शो करना, तो are showing is M R के साथ वर्ब में आई एन जी, तो प्रेजेंट का कंटिन्यूस टेंस का वाक्य। मी हिज ब्लड यानी कि तुम अपना खून मुझे दिखा रहे हो, मेरे बेटे को मार दिया है और अब तुम मुझे अपना खून दिखा रहे हो। I will kill you too यानी कि मैं भी तुम्हें मार दूंगी। तो विल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज यहाँ पर हुआ है। तो ये सिंपल फ्यूचर टेंस का स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट देखिए, so saying the women took, ऐसा कहते हुए द वुमेन ने, ऐसा कहते हुए उस औरत ने टेक की सेकेंड फॉर्म लिया, टुक अ स्टिक, एक स्टिक, एक डंडी, एंड स्टार्टेड बीटिंग, कोई काम करने लगा, लगी, तो स्टार्ट प्लस वर्ब में आई एन जी आ जाता है ये वाला स्ट्रक्चर, तो वो मारने लगी किसको, द मोंगूज को, मोंगूज को, उस नेवले को। द यहाँ पर स्टार्टेड है, इससे पहचाना कि ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट का ये स्ट्रक्चर है। यहाँ पर बीटिंग, अगर स्टार्ट के बाद में अगर कोई वर्ब का यूज़ करते हैं तो वो आई एन जी फॉर्म में आती है। The, the mongoose started running, अब कोई काम होने लगा तो स्टार्टेड रनिंग यानी कि here and there, to hide, छिपने के लिए, टू हाइड मतलब छिपना। मोंगूज क्या करने लगा, दौड़ने लगा, भागने लगा, यहाँ यहाँ वहाँ, हेयर एंड देयर, किस लिए, टू हाइड, छिपने के लिए। But the women persuade it and kept raining blows on its head until its क्या है, but the women persuade it, यहाँ पर परसुएड का मतलब है पीछा करना, तो पीछा किया। एंड केप्ट, केप्ट यहाँ पर कीप की सेकेंड फॉर्म है, कीप की सेकेंड फॉर्म है। फिर यहाँ पर देखेंगे तो इसके बाद में कोई वर्ब का यूज़ करेंगे तो वो भी कीप के बाद में, जैसे कीप के बाद में, स्टार्ट के बाद में, वो आईएनजी रूप में ही आएगी। तो केप्ट रेनिंग यानी कोई काम करता रहा ऐसे सेंस में। तो रेनिंग ब्लोज, रेनिंग ब्लोज का मतलब है लगातार कोई काम करता रहा, on its head until its body, यानी कि वो उसका पीछा करती रही और लगातार उसके हेड के ऊपर, उसके सर के ऊपर वो मारती रही। कब तक, अनटिल, जब तक इट्स बॉडी बिकेम लाइफलेस, यानी कि जब तक उसकी बॉडी बिकम से बिकेम, ये सेकेंड फॉर्म है, लाइफलेस नहीं बन गई ना तब तक वो मारती रही। लाइफलेस का मतलब मृत, एंड स्टिल, स्टिल का मतलब जैसी है वैसी ही, कह सकते हैं कि स्थिर या शांत, यानी वो लगातार उसके सर के ऊपर ऐसे मारती रही। Then the women still crying went to see her, uh, son. Then फिर द वुमेन स्टिल क्राइंग यानी कि अभी भी वो क्या रोते हुए, वेंट गो की सेकेंड फॉर्म यानी सिंपल पास्ट का ही वाक्य, गई टू सी देखने के लिए अपने हर सन, अपने बेटे को।
As soon as as soon as यानी जैसे ही she saw सी की सेकेंड फॉर्म देखा हर सन अपने बेटे को she got हो जाना गेट के सेकेंड फॉर्म गॉट हो गई। तो यहाँ पर गेट अ शॉक या गॉट अ शॉक हो गया सेकेंड फॉर्म में सिंपल पास्ट का वाक्य, झटका लगना। तो उसे झटका लगा तो गेट अ शॉक या गॉट अ शॉक मतलब झटका लगना होता है। तो उसे झटका लगा ही वॉज़ अब ये सौ हो गया यहाँ पर, ये गॉट हो गया सेकेंड फॉर्म में सिंपल पास्ट का ही वाक्य है एफर्मेटिव सेंटेंस है। ही वॉज़ स्लीपिंग पीसफुली यानी कि वह वह कौन उसका बेटा सो रहा था पीसफुली शांति से and near him lay the dead body यहाँ पर वॉज़ स्लीपिंग है, ये जो है, ये क्या है? पास्ट का कंटिन्यूस टेंस का वाक्य है वॉज़ के बाद में वर्ब में आईएनजी लगा हुआ है। स्लीपिंग कैसे सो रहा था? स्लीपिंग के बारे में ही, यानी वर्ब के बारे में कुछ एक्स्ट्रा शांति से शांति से तो ये एड वर्ब है। यानी वर्ब के बारे में कुछ और उसको एक्सटेंड करके एक्स्ट्रा कुछ बताए तो वो एडवर्ब फिर देखिए नियर हिम यानी उसी के पास में ले पड़ा हुआ था क्या? The dead body of the mangled snake mangled snake की मैंगल्ड यहाँ पर क्या है? स्नेक नाउन है तो नाउन के बारे में कुछ एक्स्ट्रा बताया जा रहा है। तो नाउन के बारे में जो बताए वो शब्द होता है विशेषण यानी कि इंग्लिश में अगर कहेंगे तो एडजेक्टिव कैसी जो मरे हुए dead body of the mangled snake यानी कि मरे हुए मैंगल्ड स्नेक की जो है डेड बॉडी पड़ी हुई थी। मैंगल्ड का मतलब हो गया टूटी फूटी अवस्था में बिल्कुल चिथड़े चिथड़े हो रखे थे, ऐसे कह सकते हैं, बिल्कुल बुरी अवस्था में। In a flash in a flash का मतलब है यहाँ पर सडनली एकाएक या अचानक से। She understood वह तुरंत ही, कह सकते कि तुरंत ही वह समझ गई अंडरस्टूड अंडरस्टैंड की सेकेंड फॉर्म एवरीथिंग सब कुछ। She started weeping कोई काम करने लगा तो वो रोने लगी वीपिंग तो स्टार्ट प्लस वर्ब में आईएनजी ये वाला स्ट्रक्चर रहता है, कोई काम करने लगा, लगी। अगेन यानी कि फिर से वो रोने लगी। This time for the mongoose अब इस समय वो रोई किसके लिए? मोंगूज के लिए, नेवले के लिए। अब क्या है यहाँ पर? ओनली if केवल यदि क्या होता? ओनली if यदि आई अगर मैं आई हैड चेक्ड यानी हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ है तो ये पास्ट का परफेक्ट टेंस का वाक्य है। अगर मैंने देख लिया होता चेक कर लिया होता वंस एक बार बिफोर किलिंग यू यानी कि तुम्हें मारने से पहले मैंने एक बार चेक कर लिया होता, जाँच लिया होता, परख लिया होता you would still be be का मतलब होना वुड के साथ बी का यूज़ है। तो वुड के साथ वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म का यूज़ है विद अस बी यानी होते, अभी भी स्टिल का मतलब अभी भी तुम हमारे साथ होते। तो यहाँ पर ये सेंटेंस के साथ कंप्लीट हो जाती है स्टोरी मॉरल दे रखा है। Never make a hasty judgement यानी कि कभी भी जल्दबाजी से जल्दी से बिना सो बिना सोचे समझे कोई जजमेंट, कोई निर्णय कभी ना ले। ये है इसका मॉरल। तो ये थी आज की शॉर्ट moral story. उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। यहाँ पर मैंने कोशिश की हर एक सेंटेंस के स्ट्रक्चर को बारीकी से समझाने की।